आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is, तो इस क्वेश्चन में हमें ये एक स्टेटमेंट गिवन है, इसके बेसिस पे दो Conclusions गिवन है। हमें क्या करना है, हमें एनालाइज करना है कि कंक्लूजन करेक्ट है कि नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपना स्टेटमेंट नोट डाउन करते हैं। तो स्टेटमेंट हमारा कुछ इस तरह से, L is less than T, T is less than R, R is less than equals to H और H is greater than K, ठीक है। ये हमने अपना स्टेटमेंट नोट कर लिया। अब हमारा जो पहला कंक्लूजन है वो क्या है, that is H is greater than L। ये हमारा पहला कंक्लूजन है। तो हम स्टेटमेंट को एनालाइज नहीं करेंगे, पहले हम कंक्लूजन से स्टेटमेंट की ओर जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या गिवन है, ये साइन गिवन है। इस सिंबल का सबसे पहले मतलब क्या होता है, इसको हम एक गेट की तरह एज्यूम करेंगे। इसका मतलब हुआ कि यहाँ से गेट जो है ओपन है और यहाँ से क्या है, क्लोज है, ठीक है। तो अब हमें करना क्या है, अगर यहाँ से ओपन है यहाँ से क्लोज है, मतलब H से हमें L की ओर जाना है, ठीक है। अब हम अपनी स्टेटमेंट पे जाना है, हमें क्या करना है, H से L की ओर जाना है, ठीक है। अब ये जो सिंबल्स हैं इन सबको हम गेट की तरह अज्यूम करेंगे। अब हमें H से L की ओर जाना है, तो देखते हैं कि क्या हमारे पास रास्ता है। तो H से पहले हम कहाँ जाएंगे, R। तो यहाँ से गेट क्या है, ओपन है इस साइड और इधर से क्लोज, तो हमें ओपन गेट से क्लोज पे जाना है। अगर गेट ओपन होगा तभी हमें एंट्री मिलेगी, तो हम यहाँ से H से R पे आ गए। अब R से हमारे पास यहाँ पे क्या है, गेट ओपन है, तो R से हम T पे जा सकते हैं, तो R से हम T पे आ गए। T से अब हम L पे जाना है, तो यहाँ से गेट ओपन है, तो हम T से L पे जा सकते हैं। That means हम T से L पे पहुँच गए। तो H से हम L पे जा पा रहे हैं, that means कि ये स्टेटमेंट क्या हुआ, ट्रू हुआ। That is the given statement is correct, okay. तो सेकंड कंक्लूजन क्या है हमारा, सेकंड कंक्लूजन है हमारे पास that is K is greater than T। तो इसको भी हम इसी मेथड uh, से देखेंगे, तो K is greater than T। तो अब हमें K से कहाँ जाना है, T की ओर जाना है, ठीक है। तो ये हमारा K है, K से T की ओर जाना है। अब यहाँ पर पहला गेट ही हमारा क्या है, क्लोज है। अगर गेट क्लोज है तो क्लोज गेट से हम इस तरफ नहीं जा सकते, तो यानी कि ये कंक्लूजन क्या हुआ, गलत हो गया। तो ये कंक्लूजन हमारा गलत हुआ और फर्स्ट हमारा करेक्ट हुआ। तो यानी ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा हमारा, चेक करते हैं। That is if only conclusion first follows, that is option 1 is the right answer. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।